नागपुर में मकर संक्रांति से पहले ही पतंगबाजी शुरू हो जाती है। पतंग उड़ाने उपयोग में लाए जाने वाला चाइनीज मांझा इतना खतरनाक होता है कि हर वर्ष कई लोग जख्मी हो जाते हैं, जबकि कुछ की तो जान भी चली जाती है। इन दिनों शहर में कटी पतंग को पकड़ने के लिए युवाओं का जुनून देखते ही बन रहा है। इसी जुनून ने एक युवा की जान ले ली। दरअसल युवक कटी पतंग को पकड़ने के लिए छत पर चढ़ा, लेकिन संतुलन बिगड़ जाने से नीचे गिर पड़ा, जिससे उसकी मौत हो गई। पुलिस से प्राप्त जानकारी के अनुसार कोतवाली थाना क्षेत्र के शिवाजीनगर में 23 वर्षीय मयूर वैद कटी पतंग पकड़ने के लिए अपने ही घर के छत पर चढ़ गया, लेकिन इसी समय अचानक उसका संतुलन बिगड़ा और वह छत से सिर के बल नीचे गिरकर गंभीर रूप से घायल हो गया। उपचार के दौरान उसकी मौत हो गई। घायल होने के बाद परिजनों ने उसे उपचार के लिए मेडिकल अस्पताल में दाखिल करवाया। इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। पुलिस ने आकस्मिक मौत का मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी। युवा बेटे के मौत से परिजन सदमे में है। परिजनों को विश्वास नहीं हो रहा है कि उनका बेटा चला गया। पतंगबाजी की वजह से हर वर्ष शहर में मौतें होती है। इसके बावजूद युवा और बच्चों में पतंगबाजी और पतंग पकड़ने का जुनून कम नहीं होता।